नमस्कार बच्चों, मेरा नाम है राहुल और आप देख रहे हैं My CBSE Class। तो प्यारे बच्चों, आज अनुच्छेद के बारे में चर्चा करने जा रहे हैं। ठीक है, इससे पहले हम पत्र लेखन भी कर चुके हैं, औपचारिक अनौपचारिक विज्ञापन लेखन भी कर चुके हैं प्यारे बच्चों, और संदेश लेखन भी कर चुके हैं। तो अब बारी अनुच्छेद लेखन में दिए गए तीन अनुच्छेद में से किसी एक विषय पर, तीन अनुच्छेद होंगे, किसी एक विषय पर लिखना होगा, 150 शब्दों में भूमिका, विषय वस्तु, भाषा। ठीक है, तो ये सब पढ़ने से पहले देखते हैं मोस्ट इंपोर्टेंट चीजें क्या है अनुच्छेद लेखन में। ठीक है, ये तो मैं आपको दिखा रहा था, प्रश्न नंबर 4 पे आएगा। ठीक है, तीन होंगे, तीन में से एक करने होंगे, एक एक के कितने अंक मिलेंगे, 5, और कितने भूमिका का 1 अंक, विषय वस्तु का 3 अंक और भाषा के 1 अंक मिलेंगे। अनुच्छेद लेखन लिखना किस प्रकार से प्यारे बच्चों, वो आप यहाँ पे अच्छे से देख सकते हैं। ठीक, और आपको मोस्ट इंपोर्टेंट मैं अनुच्छेद भी बताऊंगा कौन कौन से आपके पेपर में आ सकते हैं। अनुच्छेद लेखन में निम्नलिखित बातों का ध्यान रखना चाहिए। मुख्य, ठीक है, यहाँ पे कुछ पॉइंट दिए गए हैं, जैसा कि आपके Term 2 के बेस पे ही बताया गया है। मुख्य विषय से भटकना नहीं चाहिए, 150 शब्दों में होना चाहिए। व्यर्थ में विस्तार से बचने का प्रयास करना चाहिए। दूसरा है वाक्यों के बीच निकटता और संबद्धता होनी चाहिए। तीसरा, भाषा प्रभावपूर्ण और प्रभावमयी होनी चाहिए। और चौथा है आपका नेक्स्ट है, छोटे छोटे वाक्यों का प्रयोग करना अच्छा होता है। और लास्ट में है भाषा सरल, बोधगम्य और सहज होनी चाहिए। तो अनुच्छेद लिखते समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, तो चलिए एक बार मैं देख लेता हूं 2020 में आपके किस प्रकार का अनुच्छेद दिया गया था प्यारे बच्चों, उसे ही देख लेते हैं। ठीक है, ताकि आप लोगों को काफी अच्छा रहेगा, ताकि आप कितने एग्जाम्पल मतलब ज्यादा ज्यादा एग्जाम्पल देखेंगे तो समझ में आएगा किस प्रकार की चीजों को आपको पढ़ना चाहिए। देखो 2020 में था, ये दिया गया था 200 से 250 शब्दों में लिखना था उस बार, लेकिन अब की बार 150 ही शब्दों में लिखना है, 150 ही। ठीक है, याद रखना ये 2020 वाला है। ठीक है, बस मैं टॉपिक दिखा रहा हूँ क्या टॉपिक आया था उस टाइम पे। तो कहा था 200 से 250 शब्दों में निबंध लिखिए, महात्मा गांधी की 150 जयंती मनाने का उद्देश्य, गांधी जी का जीवन, आजादी के आंदोलन में भूमिका और प्रासंगिकता। ठीक है, और ख देखो उस टाइम में भी 3 दिए गए थे, महानगरीय भीड़ भाड़ और मेट्रो यातायात में, और भीड़ भाड़, प्रदूषण की समस्या, मेट्रो रेल की भूमिका और मेट्रो के लाभ। ग के उसके ग में देखते हैं ग्लोबल वार्मिंग और जनजीवन, ग्लोबल वार्मिंग का अभिप्राय, ग्लोबल वार्मिंग के कारण, ग्लोबल वार्मिंग से हानियां और बचाव। ये प्यारे बच्चों को जो ग्लोबल वार्मिंग है ना, जब से मैं पढ़ा तब से इंपॉर्टेंट और तब से कहीं ना कहीं दिखाई देता है और ये हर बार आता ही है। ये आपका 2020 वाला प्यारे बच्चों था। इसके बाद देखते हैं हम सीबीएसई ने जो सैंपल पेपर जारी किया था अपने साइट पे, देखते हैं उन्होंने कौन कौन से इंपॉर्टेंट चीजें दी थी। देखो पहला है कोरोना काल और ऑनलाइन पढ़ाई, ये पॉइंट दे रखे थे। संकेत बिंदु है भूमिका, लॉकडाउन की घोषणा, लॉकडाउन कक्षाओं का आरंभ, इसके लाभ, ऑफलाइन कक्षाओं की तुलना, तकनीक से जुड़ी बाधाएं, निष्कर्ष।
मानव और प्राकृतिक आपदाएं, संकेत बिंदु, भूमिका, प्रकृति और मानव का नाता, मानव द्वारा बिना सोचे विचार, प्रकृति का दोहन, कारण एवं प्रभाव, प्रकृति के रौद्र रूप के लिए दोषी कौन, निष्कर्ष, सड़क सुरक्षा, जीवन। संकेत बिंदु मतलब संकेत बिंदु तो हमेशा दिया ही जा रहा है और अच्छी बात है ताकि आपको पॉइंट से तुरंत लिख सकते हैं। सड़क सुरक्षा में से जुड़े कुछ प्रमुख नियम, सड़क सुरक्षा के नियमों की अनदेखी से होने वाली हानियां, इन्हें अपने अपनाने के लाभ और निष्कर्ष। ठीक है, ये पॉइंट आपको लिखना है प्यारे बच्चों। ये जो प्रश्न 4 है सीबीएसई प्रतिदर्शन प्रश्न पत्र 21-22 द्वितीय सत्र का है, कोड ए के लिए है प्यारे बच्चों। और एक बार और मोस्ट इंपोर्टेंट में प्रश्न देख लेते हैं, आंसर भी देखेंगे प्यारे, ऐसी बात नहीं है। प्री बोर्ड इवनिंग वाला है, इवनिंग वाले में क्या पूछा गया था, क्या इनके उससे कुछ मिलता जुलता था, तो यहाँ देखो 150 शब्दों में ये अब की बार का है 2022 का Term 2 को लेके। निम्नलिखित अनुच्छेदों में से किसी एक विषय पर संकेत बिंदु के आधार पर लगभग 150 शब्दों में अनुच्छेद लिखिए। जीवन में व्यायाम का महत्व, संकेत बिंदु, भूमिका, व्यायाम की आवश्यकता, व्यायाम का महत्व, व्यायाम करने के लाभ तथा उपसंहार। ठीक है, ख महंगाई का हमारे जीवन का प्रभाव, मतलब आप देखो दोनों कहीं ना कहीं अच्छे से आप बना के लिख ही सकते हैं। संकेत बिंदु, भूमिका, महंगाई का कारण, बढ़ती महंगाई के दुष्परिणाम। उपसंहार लिखना है लास्ट में, मीडिया के समाज के प्रति जिम्मेदारी। तो ठीक है, मतलब आप तीनों में से देखो महंगाई वाला भी आसानी से लिख सकते हैं और स्वास्थ्य वाला भी आसानी से लिख ही सकते हैं। अब सीबीएसई ने कुछ जो इंपॉर्टेंट दे रखे उस बारे में हम चर्चा करें, उन्होंने कौन कौन से इंपॉर्टेंट दे रखे। देखो कोरोना वायरस वाला उन्होंने दे रखा है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट अनुच्छेद है। मस्ट do में से मैं जो कह रहा हूँ कि जो सीबीएसई कह रहा है कि मस्ट do, इनको तो करके ही जाइए। देखो इन्होंने पहले भी दे रखा था, कोरोना वायरस वाला है अनुच्छेद, कोरोना वायरस, संकेत बिंदु, कोरोना का संक्रमण, बचाव के उपाय, लॉकडाउन के सकारात्मक प्रभाव, इस प्रकार से लिखा गया है। लेकिन प्यारे बच्चों आप देखो इन्होंने बिल्कुल एकदम जैसे कोई किताब छापते हैं उस प्रकार से लिख दिया, इस प्रकार से बिल्कुल मत लिखना, ठीक है। देखो इन्होंने यहाँ से स्टार्ट कर दिया और यहाँ से खत्म कर दिया, ये ऐसा बिल्कुल भी मत लिखना प्यारे बच्चों, ठीक है। मैं आपको दिखाता हूँ, बोर्ड का एक कॉपी है टॉपर की। तो प्रश्न घ निबंध यहाँ से लिखा है, अनुच्छेद भी लिख सकते हैं, अविश्वास और सफलता का इन्होंने टॉपिक ले रखा है, तो इन्होंने टॉपिक डाल रखा है यहाँ पे। देखो प्रस्तावना, आप यहाँ पे भूमिका भी लिख सकते हैं, भूमिका इस प्रकार से मस्त तरीके से प्यारे बच्चों लिखिएगा भूमिका। फिर उसके जो टॉपिक होते हैं, इसके जो टॉपिक थे कोरोना संक्रमण, फिर दूसरा टॉपिक बचाव के उपाय, जैसे इन्होंने पहला ये टॉपिक लिया आत्मविश्वास से तात्पर्य। फिर अगर पेज पलटते हैं तो आत्मविश्वास सफलता के लिए क्यों आवश्यक है, ठीक है, अहंकार और आत्मविश्वास में अंतर, ठीक है। इस प्रकार से आप बच्चों पॉइंट पॉइंट तोड़ तोड़ के लिखिएगा तो ज्यादा अच्छा रहेगा, एक साथ मत लिख देना, बस यहाँ से आप एक आइडिया जनरेट कर सकते हैं कि इस अनुच्छेद में क्या क्या लिखें। और सबसे पहले आपको भूमिका लिखनी होती है। भूमिका होता है, कई बार प्रस्तावना होता है। निबंध की श्रेष्ठता की यह नींव होती है। मेन पॉइंट आपका कह सकते हैं, जिसको देख के लोग आपकी आगे के निबंध पढ़ना चाहेंगे। इसे भूमिका भी कहा जाता है। यह अत्यंत रोचक और आकर्षक होनी चाहिए, परंतु यह बहुत लंबी नहीं होनी चाहिए। भूमिका इस प्रकार की हो जो विषय वस्तु की झलक प्रस्तुत करे, जो कि पाठक को निबंध पढ़ने के लिए प्रेरित करे, ताकि वो आपका प्रस्तावना या भूमिका पढ़ने के बाद उसके लगे नहीं अंदर वाली चीजें भी पढ़नी चाहिए। तो प्रस्तावना का ये पॉइंट होता है प्यारे बच्चों, ठीक है। यहाँ पे देखो भूमिका लिखा गया है तो भूमिका जरूर लिख लेना, ठीक है। मैं इस बात की बात कर रहा था। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। कोरोना वायरस के कौन कौन से मेन पॉइंट हैं, ठीक है। सीधा हो जाओ अच्छे से, ठीक है। मुझे कैमरे में देखना पड़ रहा है ताकि नीचे कहीं ब्लर ना हो जाए। तो चलिए ये यहाँ से स्टार्ट कर लेते हैं, निशान लगा लें ताकि आसान रहेगा पढ़ते समय भी। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने WHO, world health organisation ने कोरोना वायरस अर्थात कोविड-19 को एक महामारी घोषित किया है। इस महामारी की शुरुआत दिसंबर 2019 में चीन के वुहान शहर से हुई थी, लेकिन कोई मानता ही नहीं कि चीन से शुरू हुआ था। चीन नहीं कहा था, ये हमारे यहाँ शुरू हुआ है। चलो ये बात की बात है। लेकिन धीरे धीरे यह महामारी दुनिया के प्रत्येक देश में फैल गई। वैश्विक महामारी कोविड-19 का वायरस अत्यंत सूक्ष्म, छोटा किंतु प्रभावी वायरस है। दिसंबर 2019 में चीन के वुहान, याद रखना वुहान से शुरू हुए इस घातक वायरस के कारण विश्व के अनेक देशों में लाखों लोग अकाल मृत्यु का शिकार बने। इसके प्रारंभिक लक्षणों में सर्दी, जुकाम, बुखार, ठीक है, और होना जैसे दुष्परिणामी सामने आए। और ये ना कैमरे में थोड़ा छोटा छोटा दिखाई दे रहा है, ठीक है, हाँ, सामने आए। एक मिनट बस बस। आकार में इंसान के बाल के भी लगभग 900 गुना छोटा यह वायरस बेहद खतरनाक है। इसका संक्रमण एक इंसान से दूसरे इंसान में बहुत तेजी से फैलता है, जिसके कारण यह कुछ ही समय में पूरी दुनिया में लोगों में फैल गया। हजारों लोग अभी भी संक्रमित हैं। इसके बचाव के लिए आवश्यक है कि हम बार बार साबुन से हाथ धोएं, अनावश्यक घर से बाहर न निकले, सामाजिक दूरी का पालन करें और मास्क का उपयोग करें। संक्रमित होने पर अन्य लोगों से दूरी बनाए रखें। कोरोना के संक्रमण को तेजी से फैलने से रोकने हेतु सरकार द्वारा समय समय पर लॉकडाउन घोषित किया गया। सभी थोड़ा सा और ऊपर कर लेते हैं, ठीक है, और किया गया। सभी शिक्षण संस्थाएं बंद रही, जैसे कि आपकी ऑनलाइन क्लास स्टार्ट होगी, ऑनलाइन शिक्षण सुविधा प्रदान की जा रही थी। लेकिन कोविड-19 से बचाव के लिए टीका आने के बाद सरकार ने मुस्तैदी से टीकाकरण अभियान शुरू किया और देश के करीब 70 से 80% लोगों को कोरोना कवच के रूप में टीका लगा चुका है। चूंकि अभी महामारी पूरी तरह से समाप्त नहीं हुई है, तो आवश्यक है कि भयमुक्त होकर विश्व स्वास्थ्य संगठन के निर्देश का पालन करें और पौष्टिक आहार लें, ठीक है। ये कुछ पॉइंट थे कोविड-19 को लेके। दूसरा अगर टॉपिक है प्लास्टिक की दुनिया।
अगर ये टॉपिक आ जाता है प्यारे बच्चों किस प्रकार से पढ़ेंगे, ठीक है। प्लास्टिक, ठीक है, तो यहाँ देखते हैं, थोड़ा सा और ऊपर हो जाओ, ठीक है। प्लास्टिक प्राकृतिक नहीं है, यह एक कृत्रिम पदार्थ है। आज जिस चीज की ओर देखो वह प्लास्टिक की बनी हुई दिखाई देती है। अभी तक लोहे की बनी चीज का एकाधिकार था, जब प्लास्टिक ने उसके क्षेत्राधिकार में प्रवेश कर लिया है। पानी के पाइप तक प्लास्टिक से बन रहे हैं। पहले प्लास्टिक को कमजोर माना जाता था, अब प्लास्टिक लोहे जैसा मजबूत बन रहा है। पाइप भी कम मजबूत नहीं है। पानी के टैंक, दरवाजे, खिलौने सब प्लास्टिक से बन रहे हैं। बिजली के उपकरण में प्लास्टिक का ही बोलबाला है। तो सोचो किसने सोचा था कि प्लास्टिक के पाइप आएंगे, टोटी वाले पाइप देखो प्यारे बच्चों, चलो वो तो आ ही रहे थे जो जिसमें से जो छत पे लगाए जाते हैं, जिसमें से नाली वगैरह जाती है, लेकिन टोटी के पाइप भी प्लास्टिक के आने लग गए, समझ रहे हो। मैंने भी कभी सोचा ही नहीं था कि ये भी होगा, लेकिन सच में प्लास्टिक का ज्यादा ही बोलबाला है। आगे बढ़ते हैं, पॉइंट क्या लिखा गया है, प्लास्टिक के जहां गुण है वहीं इसके दोष भी कम नहीं है। टूटने पर प्लास्टिक बेकार हो जाता है या प्रदूषण को बढ़ावा देता है। प्लास्टिक कभी पूरी तरह नष्ट नहीं हो पाता। अब तो प्लास्टिक की थैलियों पर पूर्ण प्रतिबंध लग गया है। देखो, लेकिन कहीं ना कहीं अभी भी हमें प्लास्टिक की थैलियां मिल जाती है, लेकिन प्लास्टिक की जो थैलियां होती है इसके ऊपर पूर्ण प्रतिबंध लगाया गया है प्यारे बच्चों, ठीक है। और अगला टॉपिक हम पढ़ने जा रहे हैं, कैसा अनुशासन, ठीक है, कैसा शासन बिना अनुशासन, ठीक है। इस प्रकार जो टॉपिक है, दो चार टॉपिक पढ़ लेंगे तो पक्का है इसी में से आपके आने के चांस ज्यादा है, ठीक है। तो अनुशासन शब्द अनु प्लस शासन शब्द से मिलाकर बना है, अर्थात किसी शासन व्यवस्था नियमों का अनुकरण या पालन करना। आज समाज और देश के सर्वत्र अनुशासनहीनता दृष्टिगोचर होती है। अनुशासन के अभाव में शासन चल ही नहीं सकता। किसी भी काम में सफलता तभी सफलता मिलती है जब आप अनुशासन में रहें। अनुशासन में रहने के लिए त्याग भावना होना बहुत ही आवश्यक है प्यारे बच्चों, ये बहुत जरूरी है। अनुशासन वही कर सकता है जो त्याग की भावना रखता हो प्यारे बच्चों, ठीक है। सबके बस का काम अनुशासन करना नहीं है। मेरे टाइम में भी एक बार आया कि अरे वीडियो ये मतलब एजुकेशन वाली वीडियो छोड़ छाड़ के वो मतलब गेम खेलना स्टार्ट करते, लेकिन नहीं, गेम ऑनलाइन गेम खेलने से अपना तो फायदा तो हो जाएगा, पैसे तो बहुत सारे आ जाएंगे, लेकिन कई बच्चों को अगर बिगाड़ भी देते हैं तो ये कहीं ना कहीं गलत बात है। तो ठीक है, कुछ चीजों को त्यागना पड़ता है अनुशासन रहने के लिए। तो मैं ऑनलाइन गेम खेलना छोड़ के अभी मैं आप प्यारे बच्चों अपनी स्टडी वीडियो बना रहा हूँ। चलो ये बात की बात है। सभी अपना अधिकार तो मांगते हैं पर कर्तव्य का पालन नहीं करना चाहते इसी के अनुशासन भंग होता है। सभी को अपनी बारी की प्रतीक्षा करनी चाहिए। सबसे आगे निकलने की होड़ में अनुशासन टूट जाता है। शासन व्यवस्था को बनाए रखने के लिए अनुशासन का पालन करना बहुत जरूरी है। अनुशासन टूट जाता है। शासन व्यवस्था को बनाए रखने के लिए अनुशासन का पालन करना बहुत ही जरूरी है। तो प्यारे बच्चों ये भी टॉपिक समाप्त हो जाता है। अगला टॉपिक है ग्लोबल वार्मिंग। अगला टॉपिक है ग्लोबल वार्मिंग। तो ग्लोबल वार्मिंग थोड़ा सा और पढ़ने से पहले आपको दिखा दूं, ये आपको वहीं से लिया गया है। देखो प्यारे बच्चों, ये 2020 वाला पेपर है, ठीक है, 2020 वाला पेपर है आपका, ये रहा ग्लोबल वार्मिंग और जन जीवन, ठीक है। तो कहीं ना कहीं इन्होंने पिछले साल से भी ले रखा है, इंस्पायर ले रखी चीजें, तो बिल्कुल हर एक चीज को पढ़ते हुए चलते हैं। ग्लोबल वार्मिंग, ग्लोबल वार्मिंग का तात्पर्य भूमंडल के दिन प्रतिदिन बढ़ते तापमान से है। विगत कुछ वर्षों में तापमान के भयंकर वृद्धि होती जा रही है। भूमंडल का तापमान यदि इसी प्रकार बढ़ता रहा तो मानव जीवन खतरे में पड़ जाएगा। ग्लोबल वार्मिंग का मुख्य कारण है पृथ्वी के चारों ओर व्याप्त ओजोन लेयर का क्षरण। ओजोन की परत सूर्य के ताप को रोकती है और हमें हानिकारक किरणों से बचाती है। जब से प्रदूषण के कारण ओजोन लेयर में दरारें पड़ी हैं, पृथ्वी का तापमान दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है और वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा वृद्धि होती जा रही है। यदि यह प्रक्रिया बढ़ती गई तो पृथ्वी पर प्राकृतिक आपदाएं में वृद्धि होती जाएगी, वृद्धि हो जाएगी। अतः ग्लोबल वार्मिंग के खतरे को टालने के लिए विश्व के सभी देशों को मिलकर प्रयास करने होंगे। हमें और सौर, पवन ऊर्जा, जल ऊर्जा इत्यादि उपकरण का अधिक से अधिक उपयोग करना होगा। जैसे आप बैटरी का उपयोग आज देख रहे हो, ताकि ग्रीन वार्मिंग, ग्रीन मतलब वातावरण हरा भरा बना रहे, ठीक है, प्रदूषण ना हो। किसकी वजह से? पेट्रोल और डीजल की वजह से, ठीक है। इनके दाम तो आसमान भी छू रहे हैं। खेल और व्यायाम, प्यारे बच्चों खेल और व्यायाम की बात करें तो ये देखो जो प्री बोर्ड इवनिंग वाला है, देखो इवनिंग वाले में यही दिया गया है, जीवन में व्यायाम का महत्व, ठीक है। संकेत बिंदु दिए गए हैं इन्होंने। देख प्यारे बच्चों फिर कह रहे हैं उन्होंने डायरेक्ट लिखा है, लेकिन आप लोग भूमिका का लिखेंगे कि मैंने स्टार्टिंग भूमिका बता दी किस प्रकार से लिखा जाता है, संहार उपसंहार, फिर ठीक है लाभ पॉइंट टू पॉइंट लिखेंगे। ये तो बस पॉइंट हम पढ़ रहे हैं ताकि आप कुछ चीजें याद कर ले अपने ध्यान से, ठीक है। तो खेल और व्यायाम, संकेत बिंदु, खेलों की उपयोगिता, खेल और स्वास्थ्य का संबंध, हमारा कर्तव्य। स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मस्तिष्क का निवास करता है। वाह कितना अच्छा, ये प्रस्तावना में बिल्कुल इसी प्रकार से एकदम फटाक से लिख दीजिएगा, मतलब झकास, सबको मजा आ जाएगा, ठीक है। अनुशासित जीवन, स्वस्थ शरीर, चरित्र एवं नैतिक मूल्यों का विकास खेल के मैदान से में ही किया जा सकता है। खेलों से बच्चे के व्यक्तित्व का विकास होता है तथा वे अनुशासन प्रिय भी बनते हैं। मतलब कि देखो बच्चे खेल में कितने नियमों को फॉलो करते हैं, स्टडी में करे ना करे लेकिन खेल में काफी नियमों का फॉलो करते हैं। वो आउट है, ये आउट है, ये ऐसे चलता है, ये नियम है, ये नियम है, ठीक है। 10 नियम फॉलो करवाते हैं और करते भी हैं, और उन्हें टीम भावना का विकास होता है। बहुत अच्छी बात है। यही भावना हमें दूसरों के साथ सामंजस्य रखना तथा कठिनाइयों को झेलना सिखाती है। मनोवैज्ञानिक का मत है कि मनुष्य की खेलों में रुचि स्वाभाविक है, इसी कारण बच्चे खेलों में अधिक रुचि लेते हैं। खेल में भाग लेने से पहले हमें तो हमारे स्वास्थ्य पर उत्तम प्रभाव पड़ता है। भागने से या क्रिकेट और टेनिस खेलने से हमारी सांसें लेने की योग्यता 2 से 3 गुनी बढ़ जाती है। इसके अलावा हमारे शरीर में हमारे रक्त का, ठीक है, रक्त का परिसंचरण सुधरता है। परिसंचरण तो जानते होगे ना। चलो, खेलों में भाग लेने से हमारा दिमाग भी ठंडा रहता है। ठीक है, दिमाग ठंडा रहता है। स्वस्थ रहने के अलावा खेल में भाग लेने से हम दोस्ती और विश्वास के सहानुभूतियों को बढ़ा सकते हैं। अक्सर कहा जाता है कि खेल से भी बंदे का असली रूप दिख जाता है। ठीक है, काफी अच्छा। लगातार पढ़ते पढ़ते ही मैं थोड़ा सा थक गया, क्योंकि देखो मन में पढ़ना होता तो ये इससे ज्यादा ही हम लगातार पढ़ सकते हैं, लेकिन लगातार बोलते बोलते ना थक जाने में आ गया मेरे को भी। यह शायद इसलिए होता है क्योंकि मैदान पर मुकाबले पर हर खिलाड़ी का दिमाग इतना व्यस्त होता है कि वह बिना सोचे समझे अपने को पराया बना देता है। एक साथ खेलने के पश्चात लोगों के बीच प्यार की भावना भी बढ़ जाती है। टीम टीम की वजह से विरोधी टीम का विरोध करता है और जो अपनी टीम कराएगा तो उसका हर बात पे समर्थन करेगा। सफलता की कुंजी मन की एकाग्रता। ठीक है, तो लास्ट पॉइंट इसको भी पढ़ लेते हैं। सतत अभ्यास की सफलता कुंजी। अरे ध्यान से देखोगे तो यही तो था प्यारे बच्चों। ठीक है, थोड़ा सा अगर मैं दिखाऊं तो देखो ये बोर्ड पेपर का ही आत्मविश्वास और सफलता, देखो ये है आपका जो टॉपर बच्चे ने लिखा हुआ है। ठीक है, पिछले साल का ये प्रस्तावना आत्मविश्वास से तात्पर्य। ठीक है, इन्होंने देखो हेडिंग डाल रखी है, देखो मैंने स्टार्टिंग में भी दिखाया था। ठीक है, तो उसी से जुड़ता मिलता जुलता ले रखा है। तो सीबीएसई ने काफी अच्छे अच्छे आपकी बात टॉपिक दे रखे हैं, हल्के में प्यारे बच्चों मत लेना, इस वजह से कंटिन्यू में पढ़ रहा हूँ। अगर आप वीडियो देखने में समस्या हो रही है तो वीडियो फोन को बगल में रख के उसे सुनते रहें, कम से कम सुनने से तो कई सारे टॉपिक आपके क्लियर हो जाएंगे मस्तिष्क में। प्रत्येक कार्य को करने के लिए परिश्रम की आवश्यकता होती है, किंतु अगर परिश्रम सार्थक दिशा से पूर्ण रूप से हो तो सफलता शीघ्र मिलती है और किया गया श्रम व्यर्थ नहीं जाता। यदि एकाग्र होकर किसी भी कार्य को किया जाए तो सफलता सदैव मिलती है। मेहनत करने के साथ साथ अभ्यास की भी आवश्यकता होती है। किसी भी कार्य को शुरू में करते समय हमें उसमें अधिक रुचि नहीं होती या फिर थोड़ा सा कार्य करने के बाद उत्साह समाप्त होने लगता है, किंतु यदि हम उस कार्य को निरंतर अभ्यास करते रहे तो वह कार्य करना हमारे लिए आसान हो जाएगा। साथ ही मन की एकाग्रचित्त होने लगेगा। इसलिए परिश्रम करने तथा चित्त के एकाग्र करने हेतु अभ्यास का होना अत्यंत आवश्यक है। किसी भी कार्य को करते समय मन का संपूर्ण रूप से उसी कार्य में लगे रहना, मेहनत से विचलित न होना तथा लक्ष्य तक पहुंचने पहुंचने के लिए भी आना चाहिए था कि छोटा, पहुंचने के लिए निरंतर प्रयत्नशील रहना, मन को अन्य कार्यों की तरफ से खींचकर उसी कार्य को पूर्ति के लिए समर्पित रहना एकाग्र कहलाता है। विद्वानों ने परिश्रम के साथ साथ एकाग्रता को भी सफलता की कुंजी माना है। एकाग्रचित होकर कार्य करने से मेहनत करने में आत्मविश्वास बढ़ता है और सफलता निश्चित ही कदम चूमती है। तो प्यारे बच्चों, काफी पढ़ते पढ़ते मेहनत लग गई इसको, और लगातार 20 मिनट तक बोलते बोलते मैं भी थोड़ा सा थक गया हूँ। और वीडियो देखूं तो 18, 18.5 मतलब 19-20 मिनट मान ही लो पूरी तरह से। उम्मीद है चीजें आपको समझ में आई होंगी, लेकिन लास्ट में आपको वही बताऊंगा किस प्रकार से लिखिए प्यारे बच्चों, ठीक है। पहले प्रस्तावना लिखना, जो इन्होंने फिर टॉपिक दे रखे हैं उस टॉपिक को बार बार लिखना, ठीक है, उस टॉपिक को पॉइंट लेके लिखना, ठीक है। देखो किस प्रकार से लिखा है इन्होंने, लिखने के बाद एक लाइन छोड़ के यहीं से लिखना, फिर दूसरा यहीं से लिखना, फिर अगले लाइन से लिखना, ताकि जो आपका हेडिंग है वो साफ सुथरा दिखाई दे। आप डबल लाइन भी खींच सकते हैं, डबल लाइन मैं तो डबल लाइन करके खींचता था ऐसे करके, और एक एक शब्दों के बीच में इस प्रकार से भी कर सकते हैं। वीडियो लंबी है मुझे भी पता है, लेकिन सभी टॉपिक को पढ़ना बहुत जरूरी था। आप वीडियो ना देखें लेकिन बगल में फोन को रख के चालू करके सुन सकते हैं, जिससे आपका टॉपिक काफी हद तक क्लियर हो जाएगा। My CBSE class की इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
जय हो, जय हो।